तो hello everyone, welcome back to the channel Web4Click और आज हम बात करने वाले हैं UV Editor के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि पिछले एपिसोड्स में मैंने इमेज टेक्सचर के बारे में आपको बताया और आपने देखा किस तरीके से बिना कुछ मॉडलिंग किए हुए हम काफी सारी चीजों को केवल इमेज की मदद से बना सकते हैं और अपने सीन में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने एपिसोड नंबर 63 और 64 नहीं देखे हैं तो जरूर देखिएगा। आज का हमारा टॉपिक बिल्कुल डिफरेंट है, जो है हमारा UV Editor. काफी सारे लोग UV Editor को कलर करने वाला एक ऑप्शन समझते हैं, लेकिन UV Editor बिल्कुल उससे डिफरेंट है। तो चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं UV Editor का कॉन्सेप्ट। तो UV Editor को समझने के लिए हम आ चुके हैं ब्लेंडर की स्क्रीन पे। सबसे पहले हमारे पास में ये जो क्यूब है इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे ले लेता हूँ एक यूवी स्फीयर। राइट क्लिक लेके इसको शेड स्मूथ कर लेता हूं। अब मुझे अगर इसको कलर करना है यहाँ पे, तो उसके लिए मैं यहाँ पे कलर मोड में जाऊंगा सबसे पहले, ताकि मेरा जो कलर है वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो। और सिंपली मुझे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे मटेरियल में जाना है, न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ से मैं रैंडमली कोई भी कलर यहाँ पे इसको असाइन कर सकता हूँ। ये तो हो गया हमारा पूरे ऑब्जेक्ट को कलर करने का तरीका। लेकिन अगर मैं चाहता हूं इसके छोटे-छोटे हिस्से पे कलर करना, तो वो भी बहुत ही आसान है। आपको एडिट मोड में जाना है, यहाँ पे सिंपली यहाँ पे कोई भी यहाँ पे फेस सेलेक्ट कर लीजिए या वर्टिसेस या कुछ भी सेलेक्ट कर लीजिए और जिस हिस्से पे आपको कलर करना है उस पे यहाँ पे एक नया मटेरियल बनाइए, न्यू पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप यहाँ पे कोई भी कलर इसमें सेलेक्ट करके यहाँ पे असाइन करेंगे तो ये इसमें अप्लाई हो जाएगा। अब यहाँ पे ये कलर तो अप्लाई हो गया, लेकिन आप देख रहे हैं ये यहाँ पे कभी भी स्मूथ नहीं आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से यहाँ पे इसमें एजेस आ रही हैं। मैं चाहता हूँ यहाँ पे स्मूथली कोई सर्कल बनाना, तो उसके लिए मैं कभी भी इनको यहाँ पे सेलेक्ट करके उसको कलर करूंगा तो वो सर्कल मैं यहाँ पे कभी नहीं बना पाऊंगा। अब ये जो फेस है इनको चाहे मैं कितना भी सब डिवाइड कर लूं, ये जो इसमें एजेस हैं ये हमेशा इसमें रहेंगी। आपने बहुत सारे कैरेक्टर्स देखे होंगे, जैसे गर्ल कैरेक्टर है तो उसमें उसका मेकअप देखा होगा, उसके गालों पे बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे कलर किया जाता है। इसके अलावा अगर आपको किसी को होली खिलाना है किसी कैरेक्टर को, तो उसमें होली का जो कलर है उसको किस तरीके से हम कैरेक्टर पे अप्लाई करते हैं। या फिर आप कोई जंगली आदमी देखेंगे तो उसमें बहुत ही अच्छे तरीके से उसके चेहरे पे या फिर अलग-अलग टाइप से उसमें बड़े सटीक तरीके से वहां पे कलर किया जाता है। अब ये जो तरीका है इससे तो हम उस कलर को कभी नहीं कर सकते, क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये जो एजेस हैं इनकी मदद से हम यहाँ पे कभी भी इसमें इस टाइप का कलर नहीं कर पाएंगे। उसके लिए ब्लेंडर में हमें दे रखा है यहाँ पे Texture paint. ये जो Texture paint है इसकी मदद से हम वो कलर यहाँ पे कर सकते हैं। अगर मैं ये जो यूवी स्फीयर है इसको वापस अपना ऑब्जेक्ट मोड में लेके आऊंगा और Texture paint में अगर मुझे इसको ले जाना है, सिंपली इसको यहाँ से सेलेक्ट करना है और यहाँ Texture paint पे अगर मैं यहाँ पे लेके आऊंगा तो इस तरीके से मेरा जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे सिंपली मैं कोई भी ब्रश एक सेलेक्ट करूंगा बेस कलर के लिए और यहाँ पे ओके करूंगा इसको। आप अपना जो भी कलर करना चाहते हैं वो ये जो ब्रश यहाँ पे बन रहा है इसकी मदद से आप इसको कर सकते हैं। मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे इसको पेंट करूंगा तो ऑटोमेटिकली आपका ये इधर की साइड में आ जाएगा। या इधर की साइड में इसको पेंट करना चाहता हूँ तो ये इस तरीके से यहाँ पे ये पेंट होके मेरे पास में आ रहा है। अब मैं यहाँ पे पेंट तो कर रहा हूँ इसको, लेकिन मुझे ये पता नहीं लग रहा कि मैं ये पेंट इसके किस जगह पे कर रहा हूँ, क्योंकि मान लीजिए आपके ऑब्जेक्ट में यहाँ पे आंख, नाक, मुंह वगैरह भी हो सकते हैं, तो वो चीजें आपकी किधर हैं ये आपको कैसे पता लगेगा, ये आपको बताएगा यहाँ पे UV Editor. कैसे बताएगा, चलिए आइए इसको भी मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं वापस लेआउट में जाऊंगा यहाँ पे सबसे पहले, और यहाँ पे मैं एक ले लेता हूँ एक यहाँ पे मंकी। इस मंकी को मैं थोड़ा सा साइड में कर लेता हूँ, इसको आर बटन से यहाँ पे जेड बटन से 90 डिग्री पे घुमा देता हूँ इधर की तरफ, ताकि इसका जो मुंह है वो मुझे अच्छी तरीके से दिखाई दे। अब मैं इसमें एक मॉडिफायर लगा के इसको थोड़ा सा स्मूथ कर देता हूँ सब डिवीजन सरफेस से, और यहाँ से मैं इसको अप्लाई कर देता हूँ। अब पहले जो मैंने ये यूवी स्फीयर इसमें लिया था, इसको अगर मैं UV Editor में लेके जाऊंगा और ए बटन से अगर मैं इसको पूरे को सेलेक्ट करूंगा तो आप देखेंगे इसका पूरा का पूरा हिस्सा जो है वो मेरे पास में यहाँ पे आ जाएगा। ये जो इसमें पीछे टेक्सचर की इमेज आ रही है इसको आप यहाँ से कट करके हटा सकते हैं। केवल इसकी बॉडी का जो पार्ट है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो किसी भी ऑब्जेक्ट को जब आप UV Editor में लेके आते हैं तो इस तरीके से उसका जो शेप है हमारे सामने बाय डिफॉल्ट पूरे का यहाँ पे आता है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे ये जो मंकी है इसको इसमें लेके आऊंगा, यहाँ पे इस पे क्लिक करूंगा और इसको जब मैं UV Editor में लेके आऊंगा, UV Editor में लाने के लिए आपको यहाँ पे सिंपली इसको एडिट मोड में लाना है और ए बटन से जब मैं इसको सेलेक्ट करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे कुछ अलग टाइप से मेरे पास में चीजें आ रही और बड़े ही सिस्टमेटिक ढंग से उसको यहाँ पे काटा गया है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इसकी ये जो है ये आंख जो है ये मेरा यहाँ पे अलग आई हुई है और इसके जो कान है वो यहाँ पे अलग आए हुए हैं इस तरीके से ये वाले, और इसका जो फेस है वो मेरा यहाँ पे अलग आया हुआ है इस टाइप से। तो इस तरीके से हमें साफ पता लग रहा है इसमें कि कौन सी चीज इसकी कहाँ है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब ये हमारा मंकी किसी ने मॉडल किया था, स्टार्टिंग में ये चीजें हमारी नहीं इसमें आती। स्टार्टिंग में जो हमारा, जैसे हमारा ये स्फेयर यहाँ पे आ रहा है, इसको मैं अगर एडिट मोड में लेके जाऊंगा, इस तरीके से इसका पूरा बॉडी पार्ट यहाँ पे आता है, जिसमें हमें कुछ पता नहीं लग रहा कि ये इसका कौन सा हिस्सा है या यहाँ पे कौन से हिस्से में हम यहाँ पे इसमें UV Editor में हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो अगर हम यहाँ पे इसमें टेक्सचर पेंट में जाके कहीं पे पेंट करने की कोशिश करेंगे तो हमें ये नहीं पता कि हम किस जगह पे उसमें पेंट कर रहे हैं। तो UV Editor की मदद से हम सिंपली अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पे एडिट मोड में लाएंगे, ए बटन से यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको यहाँ पे काट सकते हैं अपने हिसाब से, ताकि हमें पता लगे कि हम किस जगह पे इसमें कलर करने वाले हैं। चलिए मैं एग्जांपल के लिए इसमें आपको दिखा देता हूँ। You button में जब दबाऊंगा तो ये काटने के बहुत सारे ऑप्शन हमारे पास में आ चुके हैं। अगर ये ऑप्शन आपको अच्छी तरीके से आते हैं तभी आप यहाँ पे अलग-अलग मॉडल जैसे अच्छी तरीके से पेंट होते हैं उस टाइप का पेंट आप यहाँ पे कर पाएंगे। इस ग्लोब को अगर मुझे यहाँ पे डायरेक्शनल के हिसाब से काटना है, यानी ऊपर का हिस्सा हमें दिखाई दे, नीचे का दिखाई दे और साइड के दिखाई दे, तो उसके लिए सिंपली यू बटन दबाऊंगा और मैं स्मार्ट यूवी प्रोजेक्ट जो है इस पे अगर क्लिक करूंगा और यहाँ पे ओके करूंगा तो आप देखेंगे ये मुझे इसको अलग-अलग हिस्सों में यहाँ पे काट के दे देगा। और अब मुझे मॉडल को ले जाने की जरूरत नहीं है, मुझे पता है इसका ये वाला हिस्सा इसका ऊपरी हिस्सा है, आप सेलेक्ट करके देख लेंगे यहाँ से तो आपको पता लग जाएगा ये वाला हिस्सा आपका ऊपरी हिस्सा है, यानी इधर वाला। ए बटन से सेलेक्ट करूंगा तो ये वाला हिस्सा आपका ऊपरी हिस्सा है, ये वाला हिस्सा आपका नीचे वाला हिस्सा है। और टेक्सचर पेंट में अगर मैं इसको यहाँ पे लेके जाऊंगा तो आप देखेंगे कि अब टेक्सचर पेंट में जो इसका एरिया है वो सब मुझे पता लग रहा है कि ये इसका ऊपरी हिस्सा है, ये इसका नीचे वाला हिस्सा है। अब मैं यहाँ पे पेंट करने की जगह इसको डायरेक्टली यहाँ पे भी पेंट कर सकता हूँ। अगर मुझे ऊपर से यहाँ पे पेंट करना है इसको तो मैं सिंपली इसको इस तरीके से यहाँ पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे ये मेरा बिल्कुल स्मूथली पेंट हो रहा है। अब मेरे यहाँ पे फेस जो बन रहे थे कट कट के आने वाले वो नहीं बन रहे हैं। तो आज की हमारी जो वीडियो है वो UV Editor के ऊपर है और आज हम यहाँ पे समझने वाले हैं कि इसको कितने तरीके से हम यहाँ पे काट सकते हैं और क्या-क्या तरीके हैं जिससे हम इसको ऑब्जेक्ट को काट के यहाँ पे यूवी में बड़े आसानी से उसको पेंट करने के लिए तैयार कर सकते हैं। और साथ में ही हम यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल बना के देखेंगे UV Editor की मदद से यहाँ पे किस तरीके से हम मॉडलिंग करते हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और इसमें काटने के प्रोसेस को यहाँ पे समझते हैं। अब सवाल ये उठता है कि आखिर हम इसको यहाँ पे किस तरीके से काटते हैं। अब ए बटन अगर मैं यहाँ पे दबाऊंगा तो आप देखेंगे इसका पूरा का पूरा हिस्सा इसने मुझे यहाँ पे दे दिया है। अगर मैं यहाँ पे यू बटन दबाऊंगा तो अपने ऑब्जेक्ट को अलग-अलग टाइप से काटने के लिए बहुत सारे ऑप्शन हमें यहाँ पे मिल जाते हैं। सबसे पहला जो ऑप्शन हमारा आता है अनरैप ऑप्शन, ये आपका यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जो भी चीज होगी उसको यहाँ पे अगर आप इसके कुछ हिस्से काटना चाहते हैं तो उसके लिए यू बटन दबाएंगे तो हमें यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है मार्क सीम का। तो किसी भी ऑब्जेक्ट को काटने के लिए सबसे पहले एज को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए और मान लीजिए अगर मैं ऑल्ट का बटन यहाँ पे दबाऊंगा इस तरीके से, ये मेरा ऑल्ट के साथ में अगर मैं क्लिक करूंगा इसके किसी भी एज पे तो ये मेरा इस तरीके से इसके इस वाले हिस्से को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेगा। सिलेक्शन के सभी शॉर्टकट अगर आपको देखने हैं तो उसके लिए एपिसोड नंबर दो देख सकते हैं आप जाके। फिलहाल हमारा जो सिलेक्शन है वो यहाँ पे हो चुका है और मैं चाहता हूँ कि इतना हिस्सा मेरा जो है ये यहाँ पे इससे अलग कट जाए, तो उसके लिए मैं यू बटन दबाऊंगा और यहाँ पे इसको मार्क एज सीम कर दूंगा। तो मार्क एज सीम करते ही अब ये मेरा जो हिस्सा है ये यहाँ पे कट चुका है। इतने हिस्से को मैं यहाँ पे कभी भी सेलेक्ट कर सकता हूँ जब मेरा मन करता है। अगर मैं यहाँ पे इसको क्लिक करूंगा और एल बटन दबाऊंगा तो केवल उतने हिस्से को ये मेरा यहाँ पे सेलेक्ट करेगा। और अगर मैं इसको नीचे वाले को यहाँ पे क्लिक करके इस पे एल बटन दबाऊंगा तो ये मेरा निचले हिस्से को यहाँ पे सेलेक्ट करेगा। अब बाय डिफॉल्ट ए बटन से ये मेरा पूरे हिस्से को यहाँ पे सेलेक्ट करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अब मेरा ये पूरा का पूरा हिस्सा यहाँ पे आ रहा है।
लेकिन इसमें मुझे ये नहीं पता लग रहा कि इसका ये जो मैंने हिस्सा काटा है ये इसमें कहाँ पे है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, दोबारा से यू बटन दबाना है और इसमें जो सबसे पहला जो मेरा यहाँ पे ऑप्शन है अनरैप, ये हमारा क्या काम करता है कि जो भी हिस्से हमने यहाँ पे काटे हैं उनको यहाँ पे UV Editor में अलग-अलग यहाँ पे आपके सामने रख देगा ताकि आप उसको आसानी से कलर कर सकें। तो यहाँ पे अगर मैं यू बटन दबाऊंगा और इसको अनरैप पे क्लिक करता हूँ, अब यहाँ पे देखा आपने कोई भी इफेक्ट यहाँ पे नजर नहीं आया। इसका रीजन ये है कि ये पूरा ऑब्जेक्ट आपका यहाँ पे सेलेक्ट होना चाहिए। तो मैं ए बटन से पूरे को सेलेक्ट करूंगा यहाँ पे और यू बटन दबाऊंगा और अब इसको अगर मैं यहाँ पे अनरैप करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे दो हिस्से मैंने इसके यहाँ पे काट रखे हैं, इसलिए इसने दो हिस्सों में मुझे यहाँ पे ये अपना ऑब्जेक्ट दे दिया है। अब ये इस तरीके से काटने से मुझे क्या इसमें बेनिफिट होता है ये भी आइए समझ लीजिए। अब मुझे इसको अगर यहाँ पे कलर करना है तो मैं यहाँ पे जाऊंगा टेक्सचर पेंट में और यहाँ पे सिंपली आपको कलर करने के लिए स्टार्टिंग में आपका यहाँ पे जो ब्रश है ये बन के आएगा। इसको अगर मैं चाहूं तो यहाँ पे अपना बड़ा वाला जो ब्रैकेट है, छोटे वाला जो ब्रैकेट है, इन दोनों की मदद से छोटा या बड़ा कर सकता हूँ। जितने मुझे जरूरत है उस हिसाब से मैं यहाँ पे इसको मैनेज कर सकता हूँ। अब सिंपली आपको यहाँ पे अगर कलर करना है तो उसके लिए सिंपली आपको बेस कलर पे यहाँ पे क्लिक करना है। अभी सिर्फ समझाने के लिए मैं यहाँ से इसको ओके कर देता हूँ जो मेरा डिफॉल्ट है। अब मुझे इसमें अगर कलर करना है तो सिंपली यहाँ से अपना कोई भी कलर मैं उठाऊंगा, रेड कलर ले लेता हूँ यहाँ से और थोड़ा सा मैं ब्रश को बड़ा कर लेता हूँ अपना बड़े वाले ब्रैकेट से और ऊपरी हिस्से को मुझे कलर करना है तो रेड में इस तरीके से सिंपली अपना माउस यहाँ से घुमाऊंगा और इसको इस तरीके से कलर कर सकता हूँ। बाहर कोई भी चीज आपकी जा रही है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें। इस तरीके से आपका यहाँ पे ये कलर हो जाएगा। निचला हिस्सा अगर आपको कलर करना है तो यहाँ से जो भी कलर आपको चाहिए आप यहाँ से ले सकते हैं और इस तरीके से आप इसको यहाँ पे बड़े आसानी से कलर कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे इनके बीच में गैप कम है या फिर ये बहुत ही ज़्यादा इसमें आपस में सट रहे हैं जो आपको कलर करने में प्रॉब्लम आ रही है, तो फिर आपको UV Editor में आना पड़ेगा और यहाँ से इनको शॉर्ट करके छोटा कर सकते हैं ताकि आप इनको टेक्सचर देके आराम से पेंट कर सकें। तो यहाँ पे इस तरीके से आप पेंट करके इनको यहाँ पे रख सकते हैं। कोई भी आपको कैरेक्टर अगर पेंट करना है तो इसी तरीके से आपको उसकी आंख, नाक, होठ वगैरह यहाँ पे काटने पड़ेंगे। मान लीजिए अगर आप किसी गर्ल का कैरेक्टर बना रहे हैं तो आप यहाँ पे मेकअप कर सकते हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से, या फिर अगर आप यहाँ पे कोई ड्रैगन बना रहे हैं तो इसको अलग-अलग टाइप से यहाँ पे पेंट कर सकते हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से। आने वाले टाइम में हम बहुत जल्दी कैरेक्टर की सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं, तो इन चीजों को आपको बहुत ही डिटेल में समझना है। आज की हमारी जो क्लास है वो यहाँ पे UV Editor के लिए है, टेक्सचर पेंट के लिए नहीं है। तो सिंपली यहाँ पे आप जो बेस कलर है इसको सेलेक्ट करके आपका जो पेंट वाला ब्रश है वो तभी काम करेगा जब आप इसको यहाँ पे बेस कलर सेलेक्ट करेंगे। फिलहाल आप इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करिए। नेक्स्ट एपिसोड में हम इसकी डिटेल्ड क्लास करेंगे और आपको दिखाएंगे। तो आज की हमारी जो क्लास है वो UV Editor के ऊपर है। तो चलिए वापस से चलते हैं अपने UV Editor में। तो अभी आपने देखा हमारा कॉन्सेप्ट किस तरीके से हम किसी भी ऑब्जेक्ट को यहाँ पे काटते हैं, लेकिन ये बहुत ही सिंपल तरीका था हमारा काटने का। अब थोड़ी सी यहाँ पे कुछ कॉम्प्लिकेटेड चीजों को देखेंगे। तो एक बार अगर आपने यहाँ पे पेंट कर दिया तो इस तरह की हमारी एक इमेज यहाँ पे UV Editor में सेट हो जाती है हमेशा के लिए। लेकिन आपको अगर ये हटाना है इसको यहाँ से, तो सिंपली यहाँ पे जो ऊपर क्रॉस का बटन है इस पे आपको क्लिक करना है और ये हमारा यूवी यहाँ से वापस अपनी कंडीशन में आ जाएगा। तो ये तो हमारा बहुत ही आसान सिलेक्शन है जिसको हम बोलते हैं लूप सिलेक्शन। अगर आप इसको ऊपर से नीचे की तरफ करेंगे, ध्यान रहे आपका एज हमेशा यहाँ से सिलेक्टेड होना चाहिए। UV Editor में हमेशा आपको एज के साथ यहाँ पे काम करना है। और जैसे ही मैं इसको ऑल्ट के साथ में अगर नीचे ऊपर से नीचे लेके आना है तो किसी भी लाइन के नीचे की तरफ मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, ये मेरा ऊपर से नीचे की तरफ यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर देगा। अगर मुझे यहाँ पे लेफ्ट टू राइट ले जाना है तो यहाँ पे मैं लेफ्ट टू राइट मतलब कि थोड़ा सा इधर की साइड में क्लिक करूंगा और ये इस तरीके से मेरा ये लेफ्ट टू राइट यहाँ पे आ जाएगा। अब मुझे इसको मार्क एज अ सीम करना है तो या तो मैं इसको राइट क्लिक ले सकता हूं, यहाँ भी मुझे मार्क एज अ सीम मिल जाता है, या फिर यू बटन मैं यहाँ पे दबाऊंगा जहां पे मेरे UV Editor के सारे ऑप्शन आते हैं, वहां पे भी मुझे मार्क एज अ सीम का ऑप्शन मिल जाता है। अगर मैं ए बटन से सेलेक्ट करूंगा तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे मेरा पुराना कटा हुआ यहाँ पे आ रहा है। इसका रीजन ये है क्योंकि अभी मैंने इसको अनरैप नहीं किया है। अगर मैंने यहाँ दोबारा से यहाँ पे सीम करके एक और कट लगाया है और दोबारा से मैं यहाँ पे इसको चाहता हूँ कि अब इसके तीन हिस्से हो जाएं, तो मैं यू बटन दबाऊंगा और यहाँ मैं इसको अनरैप करूंगा। इससे अब ये मेरा तीन हिस्सों में यहाँ पे काट के दे देगा। अब इसमें आप देख सकते हैं ये बहुत ही पास-पास मेरे पास में आ रहे हैं। जब मैं इसको टेक्सचर पेंट से पेंट दूंगा तो आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत बाहर निकलता है, तो वहां मुझे दिक्कत आ सकती है। अगर आप इनको दूर दूर करना चाहते हैं सिंपली इसको सेलेक्ट कीजिए, कंट्रोल एल बटन से आप इस पे पूरे को यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा ये मेरा। एस बटन से इसको आप स्केल करके छोटा कर सकते हैं, जी बटन से इसको मूव करके जहां मन करे वहां पे इसको मूव कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इसको काट के अपने अकॉर्डिंग इनको यहाँ पे रख सकते हैं। अब मेरा यहाँ पे ये तीन हिस्सों में डिवाइड हो गया है। अब सिंपली अगर मुझे यहाँ पे मैं ऊपर से फेस सेलेक्ट करके जो हिस्सा चाहूँ वो मैं यहाँ पे सिलेक्शन के लिए यूज कर सकता हूँ। अगर मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, एल बटन दबाऊंगा, केवल इतना हिस्सा मेरा यहाँ पे ये सेलेक्ट होके आएगा। एल बटन दबाऊंगा तो मेरा ये यहाँ पे केवल ऊपर वाला हिस्सा आएगा। इस तरीके से किसी भी ऑब्जेक्ट को आप यहाँ पे काट सकते हैं। तो ये तो था हमारा बहुत ही सिंपल सिलेक्शन जिसको हम बोलते हैं लूप सिलेक्शन। आइए अब थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सिलेक्शन देखते हैं। तो सबसे पहले मैं एज को यहाँ पे ऊपर से सेलेक्ट करूंगा और ऑल्ट बटन से मैं ये जो सीम है इसको अगर मैं हटाना चाहता हूं तो यू बटन दबाऊंगा और क्लियर सीम पे क्लिक करके मैं इसको यहाँ पे हटा सकता हूँ। और ए बटन से आप देख सकते हैं अभी भी मेरा ये तीन उसमें कटा हुआ है। अब मैं इसको अगर अनरैप करना चाहता हूं तो यहाँ पे अनरैप बटन दबाऊंगा और ये मेरा इस तरीके से यहाँ पे दो हिस्सों में आ जाएगा। अब चलिए थोड़ा सा यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड सिलेक्शन देख लेते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे फेस सेलेक्ट करूंगा और मान लीजिए मैं इतना हिस्सा इसका यहाँ पे रैंडमली कोई भी सेलेक्ट करता हूँ। अब इसको अगर मुझे यहाँ पे सीम करना है तो कैसे करेंगे? डायरेक्टली आप इसको सीम नहीं कर सकते क्योंकि इसमें अंदर के जो फेसेस हैं वो यहाँ पे सेलेक्टेड हैं और सीम जो होता है वो हमेशा किनारों पे होता है। ये जो हमारे किनारे आपको दिखाई दे रहे हैं, केवल ये हमारे यहाँ पे सेलेक्ट होने चाहिए, तब वो उतना हिस्सा यहाँ पे काट के रखेगा। अगर मैं इसको डायरेक्टली यहाँ पे मार्क एज सीम कर दूंगा तो ये सारे फेसेस को यहाँ पे सीम कर देगा और यू बटन से अगर मैं इसको यहाँ पे अनरैप करने की कोशिश करूंगा तो सब कुछ मेरा यहाँ पे गड़बड़ हो जाएगा, सारे के सारे फेसेस को ये अलग-अलग कर देगा। कंट्रोल जेड कर देता हूं फिलहाल मैं इसको। प्रॉब्लम ये आती है कि इसको आखिर किनारों पे कैसे सेलेक्ट करेंगे, तो इसका सिंपल तरीका ये है, कभी भी अगर आपको यहाँ पे कोई कॉम्प्लिकेटेड सिलेक्शन आता है इस तरीके का और उसको आप यहाँ पे किनारों पे सेलेक्ट करना चाहते हैं तो रैंडमली आप यहाँ पे कुछ भी सेलेक्ट कर लीजिए पहले। तो रैंडमली मैंने ये यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है और इसके केवल किनारे अगर मैं सेलेक्ट करना चाहता हूँ, सबसे पहले तो मैं एज वाला जो ऑप्शन है इसको यहाँ पे हाईलाइट करूंगा और ये जो मेरा सिलेक्शन ऑप्शन है इसमें मुझे एक सर्किल वाला ऑप्शन मिलेगा जिसको मैं शॉर्टकट से भी यूज कर सकता हूं या डायरेक्टली यहाँ पे इस पे अगर लॉन्ग प्रेस करूंगा, दबा के रखूंगा काफी देर तक, उसके बाद मैं यहाँ पे लेके आऊंगा तो ये वाला जो ऑप्शन है ये मुझे सेलेक्ट करना है। कोई भी चीज अगर आपको सेलेक्ट करनी है तो डायरेक्टली आप इसको क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हैं शिफ्ट के साथ में। मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे शिफ्ट के साथ में कुछ बढ़ाना चाहता हूं इसमें तो डायरेक्टली आप यहाँ पे इस तरीके से इनको बढ़ा सकते हैं। अभी मैंने यहाँ पे ये एज सेलेक्ट किया है, फेस को सेलेक्ट करके मैं यहाँ पे इस तरीके से जो भी मेरे को चाहिए उसको मैं यहाँ पे इस तरीके से बढ़ा सकता हूँ। और अब मुझे यहाँ पे सिर्फ इसके किनारे चाहिए तो मैं वापस पहले तो अपना एज में जाऊंगा यहाँ पे और एज सिलेक्शन में जो बीच वाले जो यहाँ पे लाइन है इनको यहाँ पे कंट्रोल के जो मेरा बटन है कंट्रोल के साथ अगर मैं क्लिक करूंगा और कंट्रोल के साथ होल्ड करके अगर मैं इसको यहाँ पे घुमाऊंगा तो ये मेरा डी सेलेक्ट कर देगा। तो इस तरीके से अंदर के सारे के सारे एजेस को आप यहाँ पे डी सेलेक्ट कर सकते हैं इस तरीके से। तो इस तरीके से आप ये जो यहाँ पे सिलेक्शन सर्कल है इससे आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं और काम करने के लिए वापस आप अपने सिलेक्शन बॉक्स में आ सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इनको अब मार्क एज अ सीम कर सकता हूँ, यू बटन दबाऊंगा यहाँ पे और इसको मार्क सीम करूंगा तो इतना हिस्सा मेरा ये सीम हो जाएगा। और अब मैं इसको यू बटन दबा के यहाँ पे अनरैप करूंगा। पहले आपकी सारी चीजें सेलेक्ट होनी चाहिए तो ए बटन से पूरा ये सेलेक्टेड होना चाहिए और यू बटन से अब मैं इसको अनरैप करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे जो मेरा इतना हिस्सा है वो इसने यहाँ पे ये वाला काट के रख दिया है और बाकी का हिस्सा यहाँ पे ये छेद आप देख सकते हैं। इसको थोड़ा सा मैं छोटा कर देता हूँ, कंट्रोल एल बटन से एस बटन दबा के इसको इस तरीके से छोटा कर देता हूँ यहाँ पे। तो ये मेरा यहाँ पे अब सिलेक्शन हो चुका है। ए बटन से आपका ये इस तरीके से सिलेक्शन आएगा। टेक्सचर पेंट में ऑटोमेटिकली चीजें आपकी यहाँ पे ये चेंज हो जाती हैं। अब चलिए वापस से चलते हैं अपने UV Editor में और अब यहाँ पे प्रैक्टिकली हम कुछ यहाँ पे UV Editor की मदद से कुछ चीजें बना के देखेंगे ताकि हमें कुछ यहाँ पे अच्छे तरीके से समझ में आए। तो फिर से आ गए हैं हम अपने ब्लेंडर की स्क्रीन पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास में एक क्यूब मौजूद है। अब चलिए UV Editor की मदद से अपने बहुत सारे कामों को आसान करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे इसमें एक इमेज टेक्सचर का इस्तेमाल करूंगा। मुझे जाना है मटेरियल में और यहाँ पे मुझे सिंपली बेस कलर पे येलो वाले साइन पे क्लिक करके इमेज टेक्सचर पे क्लिक करना है। ये सारी चीजें मैं पिछले एपिसोड्स में आपको बता चुका हूं। जहां मेरी इमेज पड़ी हुई है वहां पे मुझे जाना है और यहाँ पे ये जो लॉर्ड गणेश जी की इमेज है इसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूंगा। अब यहाँ पे आपने देखा कि मेरी जो इमेज है यहाँ पे उल्टी सीधी आ रही है और अगर मैं यहाँ पे UV Editor में जाऊंगा तो पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि मैं इसको एडजस्ट करके यहाँ पे इमेज को सेट कर रहा था, लेकिन मैं चाहता हूं कि ये जो इमेज है वो एक क्लिक पे मेरे सारे के सारे फेसेस पे यहाँ पे सेट हो जाए, मुझे यहाँ पे ज्यादा फालतू मशक्कत ना करनी पड़े। सबसे पहले ये वाली जो विंडो है इसमें कर्सर लाऊंगा और कंट्रोल स्पेस के साथ इसको बड़ा करके यहाँ पे इसका कलर मोड ऑन कर लेता हूँ ताकि जो भी चीजें हैं वो मेरी यहाँ पे अच्छी तरीके से इसमें दिखाई दें। अब यहाँ पे अगर मैं you button दबाऊंगा तो इसमें मुझे एक ऑप्शन मिल जाता है क्यूब प्रोजेक्शन। ऊपर से नीचे ये सारे ऑप्शन हम यहाँ पे समझेंगे। ये जो क्यूब प्रोजेक्शन है अगर मैं इस पे यहाँ पे क्लिक करूंगा तो एक बार में ये पूरी की पूरी इमेज को मेरे सभी के सभी फेसेस पे उठा के यहाँ पे रख देगा। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये सारे के सारे फेसेस पे मेरा यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। अब थोड़ा सा मैं अगर इसका जो कलर थोड़ा सा धुंधला जो आ रहा है इसको यहाँ पे जो मेरी रफनेस है इसको मैं यहाँ पे खत्म कर दूंगा और जो मेरा स्पेकुलर है इसको खत्म कर दूंगा। बिल्कुल मेरी यहाँ पे ये इमेज क्लियर बन के मेरे पास आ जाए। तो इस तरीके से आपने देखा कैसे मेरा एक क्लिक पे यहाँ पे इमेज सारे कोनों पे सेट हो गई सभी फेसेस पे। अब ये हुआ कैसे, सबसे पहले आप इसको समझ लीजिए। तो इसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके एडिट मोड में जाऊंगा। तो you button अगर मैं दबाऊंगा यहाँ पे, ये जो क्यूब प्रोजेक्शन ऑप्शन है ये क्या काम करता है कि यहाँ से मैं फेस सेलेक्ट कर लेता हूँ कि ये जो मेरे फेसेस हैं इन सारे के सारे फेसेस को इसने पहले उनका जो साइज है वो यहाँ पे यूवी के आकार का किया और उसके बाद में एक के ऊपर एक इनको सेट कर दिया। यानी कि अगर ए बटन मैं दबाऊंगा तो यहाँ पे मेरे छह के छह फेस, यहाँ पे जो मेरे क्यूब है इसमें छह फेस होते हैं टोटल, तो ये छह के छह फेस इसने उठा के एक के ऊपर एक सेट कर दिए, जिससे मेरी इमेज सभी में अप्लाई हो गई। बाई चांस अगर आपको ये थोड़ी बहुत एडजस्ट करनी है तो सभी फेसेस को आप यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए, एस बटन दबाएंगे और इस तरीके से आप यहाँ पे इसको मैनेज कर सकते। कंट्रोल जेड बटन दबाऊंगा। अब यहाँ पे क्या था, हमारी जो इमेज थी वो बिल्कुल चौकोर थी और सारे फेस यहाँ पे चौकोर थे एकदम, इस वजह से ये इमेज एक बार में सभी में सेट हो गई। लेकिन ये हो सकता है कि इमेज अगर हमारी दूसरे साइज की हो तब यहाँ पे क्या होगा, आइए उसमें अब यहाँ पे प्रैक्टिकली हम यहाँ पे करके देखें। पहले मैं ऑब्जेक्ट मोड में जाऊंगा, इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। यूवी मेरा यहाँ पे आ चुका है। अब मैं शिफ्ट ए बटन दबाऊंगा और दोबारा से यहाँ पे एक क्यूब ले लेता हूँ और इसमें मैं दोबारा से यहाँ पे एक बेस कलर में इमेज टेक्सचर लूंगा। थोड़ी सी लंबी इमेज जो है इसको मैं यहाँ पे यूज करूंगा। तो देखेंगे आप मेरी इमेज तो यहाँ पे अप्लाई हो गई है। अब मैं ए बटन दबाऊंगा, यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके देखूंगा। अगर मेरी इमेज यहाँ पे दिखाई नहीं दे रही है तो ये इमेज आपको यहाँ पे दिखाई देगी, इसमें आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे ही मैं इसको सेलेक्ट करूंगा मेरी इमेज यहाँ पे आ जाएगी। और आपने देखा क्यूब मेरा चौकोर था यहाँ पे हर एक फेस, तो इमेज के हिसाब से इसने इसको यहाँ पे इसका जो साइज है चेंज कर दिया है और सारे फेस यहाँ पे अब आयताकार हो गए। अगर इमेज और भी लंबी होगी तो ये और भी ऊपर की तरफ यहाँ पे खिंच जाए। तो यहाँ पे हमारा जो क्यूब प्रोजेक्शन क्या काम करेगा, सभी को पहले तो एक क्यूब में बना देगा, यानी कि चौकोर बना देगा और फिर उनको एक के ऊपर एक सेट कर देगा। तो मैं जैसे इस पे क्लिक करूंगा आप देखेंगे किस तरीके से मेरा सारे के सारे फेसेस एक क्यूब के आकार में यहाँ पे सेट हो गए हैं, यानी कि चौकोर हो गए हैं सारे फेसेस और एक के ऊपर एक ये सेट हो। और इमेज अगर आपकी लंबी है तो हो सकता है इमेज में कहीं पे ये दूसरी जगह पे सेट हो, क्योंकि ये बिल्कुल बीचों बीच आपका ये बनता है। तो इमेज अगर आपको कहीं और सेट करनी है तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। यूवी में काम करने वाले सारे शॉर्टकट्स मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। एपिसोड नंबर 63 और 64 देखेंगे तो आपको सारी चीजें पता लग जाएंगी। सिंपली अगर आपको एडजस्ट करना है तो जी बटन से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं इस तरीके से। कंट्रोल जेड बटन दबाऊंगा और अगर आपको बिल्कुल इक्वली ले जाना है ऊपर, आप देख सकते हैं अगर मैं जी बटन दबा रहा हूं तो यहाँ पे ये इस तरीके से आपका डिसबैलेंस हो सकता है दोनों तरफ। तो ये ऊपर से नीचे आपका वाई दबाने से जाएगा और इधर से इधर आपका ये एक्स दबाने से आता है। तो बिल्कुल ये बीचों बीच अगर मुझे ले जाना है तो जी बटन दबाने के बाद मुझे वाई बटन दबाना है और अब ये बिल्कुल बीचों बीच यहाँ पे इस तरीके से मूव करेगा। तो जहां पे भी आपको ये सेट करना है तो यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे सेट कर देता हूँ इस तरीके से। एस बटन दबा के मैं इसको यहाँ पे स्केल कर सकता हूँ और जितना मुझे जरूरत है उतना मैं यहाँ पे इसको ले सकता हूँ। अगर मैं इसको ऊपर से नीचे स्केल करना चाहता हूँ तो वाई बटन दबाऊंगा और इस तरीके से यहाँ पे जो एरिया मुझे चाहिए वो एरिया मैं यहाँ पे ले सकता हूँ। तो हमेशा एक क्लिक पे आपका ये सारा सेट हो जाएगा, आपको बस थोड़ा बहुत उसको एडजस्ट करना है। अब मान लीजिए अगर ये फेस इक्वल नहीं है तब क्या होगा, अगर ये आयताकार है हमारा क्यूब तब क्या होगा, तब भी ये सभी के सभी फेसेस को यहाँ पे एकदम चौकोर आकार में यहाँ पे रख देगा। मान लीजिए मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ फिलहाल के लिए और यहाँ पे एक क्यूब ले लेता हूँ। एस बटन दबाऊंगा, वाई बटन दबाऊंगा तो थोड़ा सा इसको मैंने यहाँ पे आयताकार कर लिया। अब इसमें नया टेक्सचर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ बेस कलर में, एक यहाँ पे इमेज टेक्सचर, जहाँ पे इमेज है उसको यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा इस तरीके। ए बटन से आपका सेलेक्ट करने पे ये नहीं आ रहा है, इसका रीजन ये है कि ये हमारा दूसरे क्यूब का था टेक्सचर। अब हमें यहाँ पे जो इसने हमने यहाँ पे मटेरियल इसका सेलेक्ट किया है वो टेक्सचर यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। अब यहाँ पे हमेशा आपको एडिट मोड में जाना है, तभी आपके ये फेस यहाँ पे इधर रिफ्लेक्ट होंगे। अब मैं यहाँ पे you button दबाऊंगा और क्यूब प्रोजेक्शन करूंगा तो आप देखेंगे ये हमारे जो आयताकार फेसेस थे उनको भी इसने बिल्कुल चौकोर कर दिया है। अगर आप चाहते हैं इनको वापस से सेट करना तो आप मैनुअली यहाँ पे सेलेक्ट करके सेट कर सकते हैं। अब चलिए इसमें एक और चीज मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज दिखा देता हूं यहाँ पे। ये तो था हमारा जब हमारा यहाँ पे फेसेस आयताकार या चौकोर होते हैं। मान लीजिए हमारे पास मैं शिफ्ट ए बटन दबाऊंगा, अगर मैं यहाँ पे यूवी स्फीयर लेता हूँ और मैं चाहता हूँ कि इसके हर एक फेस पे यहाँ पे ये इमेज अप्लाई हो जाए, तो उसको कैसे करेंगे आइए देख लेते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे इसको शेड ऑटो स्मूथ कर लेता हूँ और यहाँ पे भी इसमें एक नया टेक्सचर अप्लाई करूंगा, इमेज टेक्सचर। अब यहाँ पे मैंने जैसे ही यहाँ पे इमेज को अप्लाई किया, आपने देखा किस तरीके से मेरा यहाँ पे इमेज तो आ गई है, लेकिन वो यहाँ पे सेट नहीं है सभी फेसेस पे अलग-अलग। अगर मैं यहाँ पे इसके एडिट मोड में जाऊंगा तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मेरा ये यहाँ पे आएगा। अब अगर मैं यहाँ पे क्यूब प्रोजेक्शन अप्लाई करूंगा यहाँ पे इसमें, तब ये मेरा स्फीयर के लिए यहाँ पे काम नहीं करेगा। इसका रीजन ये है कि इसमें कुछ यहाँ पे वर्टिसेस या और जो फेसेस हैं यहाँ पे तिकोने हैं यहाँ, यानी कि हमारे सिर्फ चौकोर फेस होंगे तभी हमारा वो यहाँ पे ठीक से यहाँ पे काम करेगा। और दूसरी चीज ये है, इसका जो यहाँ पे शेप है वो यहाँ पे चौकोर से एक अलग शेप बन गया है, इस वजह से ये मेरा यहाँ पे इसने अब ए बटन दबाऊंगा तो शेप के हिसाब से इसने ये इसको काट के रख दिया है। अब यहाँ पे हर एक फेस पे अगर मुझे ये इमेज सेट करनी है वन क्लिक पे, तो उसको कैसे करेंगे वो भी आप देख लीजिए। तो उसके लिए मैं यू बटन दबाऊंगा और यहाँ मुझे सबसे नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है रीसेट। रीसेट ऑप्शन क्या काम करेगा कि सारे के सारे फेसेस को यहाँ पे इक्वली इस यूवी के आकार में यहाँ पे सेट कर देगा। उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे यू बटन दबाऊंगा और रीसेट अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो आपने देखा जो तिकोने थे उनको इसने दोनों तरफ से बना के सेट कर दिया चौकोर, और बाकी के पहले से जो चौकोर थे वो ऑलरेडी यहाँ पे इसने सेट कर दिया। और आप देख सकते हैं सारे के सारे फेसेस पे मेरा ये यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। थोड़ा बहुत अगर आपको सेटिंग्स करनी है तो आप यहाँ पे आर बटन से इसको घुमा सकते हैं इस तरीके से, या जिस तरीके से आप यहाँ पे चाहें उनको सेट कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ। तो रीसेट यहाँ पे जो ऑप्शन है ये हमारा सभी के लिए काम करेगा, और ये जो क्यूब प्रोजेक्शन है ये सिर्फ हमारा जो चौकोर आकार के होते हैं उनके लिए यहाँ पे काम करेगा। वैसे तो ये चीजें यहाँ पे ट्रांसपेरेंट होती है और आपको पीछे से इमेज यहाँ पे दिखाई देती है, लेकिन ये बहुत सारे फेसेस एक के ऊपर एक यहाँ पे एडजस्ट हो चुके हैं, इस वजह से ये व्हाइट कलर का यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। इसको मैं स्केल करके छोटा या बड़ा जैसे चाहूँ वैसे मैनेज कर सकता हूँ यहाँ पे। अब चलिए इसके बाकी के ऑप्शन यहाँ पे समझ लेते हैं। इसको मैं ऑब्जेक्ट मोड में जाऊंगा यहाँ पे और इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं शिफ्ट ए बटन लूंगा और एक यहाँ पे ले लेता हूँ यूवी स्फीयर, शेड स्मूथ कर देता हूँ इसको। एडिट मोड में जाके हमारे सारे फेसेस यहाँ पे दिख जाएंगे और यू बटन दबाऊंगा तो पहले जो अनरैप है ये आपको पता लग गया होगा। अगर हमें यहाँ पे सीम का यूज करके ऑब्जेक्ट को काटना है, पहले मैं यहाँ से एज सेलेक्ट कर लेता हूँ, ऑल्ट बटन से पूरे यहाँ पे इस तरीके से इसको लूप में सेलेक्ट करके इसको पहले मार्क सीम करूंगा, यू बटन दबा के इसको अनरैप करूंगा तो मेरा दो पार्ट में ये इसको डिवाइड कर दे। इसको और भी आसान बनाया जाए तो उसके लिए हमारे पास में दूसरा ऑप्शन है, ये है हमारा स्मार्ट यूवी प्रोजेक्ट। ये आपको जो शेप को काटेगा वो डायरेक्शन के हिसाब से काटता है, यानी ऊपर से नीचे से और साइडों से ये उसकी जो एक पिक्चर है वो लेगा और उसको यहाँ पे काट के रख देगा। यू बटन दबाऊंगा और क्लियर सीम कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे यू बटन से स्मार्ट यूवी प्रोजेक्ट पे क्लिक करके ओके करूंगा तो इसमें आप देखेंगे ऊपर से नीचे से और चारों तरफ से हमारा जो चार हिस्से होते हैं चारों तरफ से इस तरीके से काट के आपको दे देगा डायरेक्शन के हिसाब से। अब यहाँ पे जो हमारा लाइट पैक है ये क्या काम करता है, ये हमारा जितने भी हमारे यहाँ पे जो फेसेस हैं उनके हिसाब से ये उनको काट के देगा। यहाँ पे हमको लाइट पैक पे भी हमारा ये क्लिक करके ओके मांगेगा और इसको जब हम क्लिक करेंगे तो जितने भी हमारे फेस हैं इसमें उसके हिसाब से ये हमें सेट कर देगा। क्यूब प्रोजेक्शन मैं आ-, आपको बता चुका हूँ, सिलेंडर और स्फेयर प्रोजेक्शन क्या है इनको भी आप समझ लीजिए। अगर मैं यहाँ पे इसको डिलीट करके यहाँ पे एक सिलेंडर ले लेता हूँ और इसको एडिट मोड में जाके ए बटन से आपको दबाऊंगा तो बाय डिफॉल्ट ये हमारा कुछ इस तरीके से इसको काट के देगा यहाँ पे। अब मैं यू बटन दबाऊंगा यहाँ पे और यहाँ पे सिलेंडर प्रोजेक्शन पे क्लिक करूंगा। अब ये उसको कुछ इस तरीके से काट दे। वास्तव में ये क्या कर रहा है कि जो भी आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है व्यू उसके हिसाब से ये उसको काट रहा है। अगर मैं इसको केवल इतना हिस्सा यहाँ पे देखूंगा तो यू बटन दबा के अब ये इसकी शेप को यहाँ पे चेंज कर देगा इस तरीके से। तो जो भी चीज हमारी यहाँ पे दिखाई दे रही है ये स्पेशली हमारा सिलेंडर वाले जो ऑप्शन है उनके लिए होता है। उसी तरीके से हमारा यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है स्फेयर प्रोजेक्शन, यानी स्फेयर का जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है उसके हिसाब से आप इसको काट सकते हैं। ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पे। नेक्स्ट हमारा आता है प्रोजेक्ट फ्रॉम व्यू। इस पे अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो ये जो हमारी मेन शेप है उसके हिसाब से यहाँ पे सेट कर देगा और यहाँ पे जो भी इमेज आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे वो इमेज यहाँ पे इसमें अप्लाई हो जाएगी। यहाँ पे कोई मटेरियल मैंने नहीं लिया है इसलिए ये यहाँ पे इसमें नहीं आ रहा है। इमेज को सेलेक्ट करेंगे तो इस तरीके से हमारी इमेज यहाँ पे प्रोजेक्शन के रूप में आएगी और इसको आप यहाँ पे जी बटन से एडजस्ट कर सकते हैं। पूरे के पूरे कंट्रोल जेड कर देता हूँ, पूरा सेलेक्ट करूँगा यहाँ से, यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं, पूरे के पूरे व्यू के हिसाब से अपना यहाँ पे सेट हो जाएगा ये। और यहाँ पे ही आपको एक ऑप्शन मिल जाता है प्रोजेक्ट फ्रॉम व्यू, जहाँ पे भी आपको बाउंड्स का ऑप्शन मिलता है। बाउंड्स का मतलब होता है ये पूरे के पूरे हमारे इमेज पे इसको सेट कर देगा। अगर मैं इसमें यू बटन दबा के इस वाले पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे पूरी आकृति हमारी इमेज पे सेट हो गई। तो ये हमारा बाउंड कर दिया इस मार्क सीम और क्लियर सीम आपको पता लग गया होगा, रीसेट आपको पता लग गया होगा, सभी चीजों को ये हमारा सेट कर देगा। आप देखेंगे यहाँ पे, अब यहाँ पे क्योंकि लंबा हमारा ये था ज़्यादा तो इस वजह से इमेज यहाँ पे स्ट्रेच हो गई। अब चलिए इसमें और थोड़ा सा प्रैक्टिकल चीज़ यहाँ पे करते हैं और इस तरह की हमें अगर यहाँ पे पानी पूरी की एक ठेली बनानी है तो उसको कैसे बनाएंगे, चलिए अब यहाँ पे अपना यूवी का एक प्रैक्टिकल भी यहाँ पे अच्छी तरीके से कर लें। लेकिन आप यहाँ देख सकते हैं वीडियो काफ़ी लंबी जा रही है, तो पानी पूरी का जो ठेला है वो हम नेक्स्ट एपिसोड में बनाएंगे और नेक्स्ट एपिसोड को हम रख लेते हैं एक प्रैक्टिस एपिसोड। अभी तक हमने काफ़ी सारी चीज़ें इसमें की हैं UV Editor में, उनके बेस पे हम यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ों को बना के देखेंगे प्रैक्टिकली। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए good bye.
If you like this video, please like, share, and subscribe.